Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter Everyday. प्यारे दोस्तों, बात करेंगे B.Ed फर्स्ट सेमेस्टर। इसमें आपका एक ऑप्शनल पेपर है। अगर मैं बात करूं प्रॉपर तरीके से लखनऊ और कानपुर यूनिवर्सिटी की, तो यहाँ पे B.Ed फर्स्ट सेमेस्टर में आपका ऑप्शनल पेपर है समावेशी शिक्षा, इंक्लूसिव एजुकेशन। ठीक है, बाकी आप पूरे भारत में किसी भी यूनिवर्सिटी से अगर देख रहे हैं, B.Ed कर रहे हैं आप, तो जरूरी नहीं कि आपके यहाँ पूरा एक सब्जेक्ट ही समावेशी शिक्षा का हो, आपके यहाँ टॉपिक भी कहीं ना कहीं आपको मिलेगा समावेशी शिक्षा का। ठीक है, आज की इस क्लास को देखने के बाद आपको दोबारा समावेशी शिक्षा का अर्थ, परिभाषा, विशेषताएं, महत्व, सिद्धांत पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पर हमने बहुत ही आसान शब्दों में, सरल भाषा में आपको मैं समझा करके जाऊंगा व्हाट इज इंक्लूसिव एजुकेशन, समावेशी शिक्षा होती क्या है। ठीक है, तो बहुत ही आसान भाषा में समझेंगे। बाकी अगर आप प्रॉपर तरीके से लखनऊ और कानपुर से देख रहे हैं तो आप हमारे Paid Notes भी ले सकते हैं। 9628182649 इस नंबर पर मैसेज करके हमारे Paid Notes आप ले सकते हैं। ढेर सारे स्टूडेंट जुड़े हुए हैं, आप भी जुड़ सकते हैं। ठीक है, चलिए आपको चारों पेपर के कंप्लीट नोट्स शेयर किए जाते हैं। हमारे नोट्स लेने के बाद आपको बाहर से कुछ भी लेने की आवश्यकता नहीं होती है। बात करते हैं समावेशी शिक्षा की, इंक्लूसिव एजुकेशन। पूरा ये पेपर है आपका, आज इसकी फर्स्ट क्लास है। बाकी इसमें आपके बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेंगे, जैसे पीडब्ल्यू एक्ट हो गया उन्नीस सौ पंचानवे दो हज़ार सोलह हो गया, आरटी एक्ट दो हज़ार नौ हो गया, एनईपी दो हज़ार बीस हो गई। ये सारे टॉपिक आपको, आपको इंक्लूसिव एजुकेशन में मिलेंगे, इन सबको हम लोग डिस्कस भी करेंगे। आज ये फर्स्ट क्लास है, इसको समझते हैं। देखिएगा समावेशी शिक्षा की अवधारणा। प्यारे दोस्तों, हमारी क्लास को एंड तक, लास्ट तक देखिएगा, पूरी तरीके से कॉन्सेप्ट समझ में आएगा। समावेशी शिक्षा की अवधारणा, देखिए एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछेगा, कहेगा समावेशी शिक्षा का अर्थ एवं परिभाषा लिखते हुए इसकी विशेषताओं पर प्रकाश डालिए। तो वहां पे आपको ऐसा नहीं कि डायरेक्ट अर्थ डाल के परिभाषा शुरू कर देनी है, अर्थ लिखना शुरू करना है, आपको अवधारणा लिखनी है। ये जो कॉन्सेप्ट होता है, ये जो अवधारणा होती है, बहुत ही सरल होती है लिखना। ठीक है, आप किसी भी कंटेंट, किसी भी टॉपिक की अवधारणा लिख सकते हैं अगर आप थोड़ा सा भी दिमाग लगाएंगे तो। और इससे हमारी चार छह लाइनें भी बढ़ जाती हैं, थोड़ा एक इंप्रेशन भी बढ़ जाता है कि हमने पहले अवधारणा लिखी, फिर अर्थ लिखा, फिर परिभाषा लिखी। चलिए शुरू करते हैं अवधारणा। विद्यालयों में विभिन्न प्रकार के बच्चे पढ़ने के लिए आते हैं। विद्यालय में अलग-अलग प्रकार के बच्चे पढ़ने के लिए आते हैं, अलग-अलग जाति के हो सकते हैं, अलग-अलग धर्म के हो सकते हैं, अलग-अलग उनकी भाषाएं अलग-अलग हो सकती हैं, उनकी संस्कृति अलग-अलग हो सकती है, अलग-अलग जाति, धर्म, समूह, लिंग, समुदाय के बच्चे पढ़ने आते हैं। जो बच्चे शारीरिक रूप से विकलांग होते हैं वे एकदम से पहचाने जाते हैं। भाई हमारे विद्यालय में जो है कि शारीरिक रूप से विकलांग बच्चे भी तो आते हैं, मानसिक रूप से विकलांग भी आते हैं, मानसिक रूप से बाधित बच्चे भी पढ़ने आते हैं। कहने का मतलब है जो बच्चा शारीरिक रूप से विकलांग होता है वो एकदम से पहचान लिया जाता है। भाई जो शारीरिक रूप से विकलांग है, है ना, उसको हम दूर से देखते ही पहचान लेते हैं कि यह व्यक्ति विकलांग है। लेकिन जो बालक मानसिक रूप से बाधित होता है उनकी पहचान करना काफी मुश्किल होता है। मैं पिक्चर्स के माध्यम से आपको समझाना चाहूंगा। जैसे यहाँ पे ये जो बच्चा आप देख पा रहे हैं ये शारीरिक रूप से विकलांग है। ये बच्चा क्या है, शारीरिक रूप से विकलांग है। इसको हमने सीधा देखा और कह दिया कि हाँ ये बच्चा शारीरिक रूप से विकलांग है, ये बच्चा क्या है, शारीरिक रूप से विकलांग है। लेकिन जो बच्चा मानसिक रूप से बाधित होता है उसको इतनी जल्दी परख पाना, जान पाना कि ये मानसिक रूप से बाधित है, आसान नहीं होता, क्योंकि बच्चा देखने में सुंदर है, खूबसूरत है, है ना, लेकिन क्या पता ये मानसिक रूप से अच्छा है या बाधित है, मंद बुद्धि है, जड़ बुद्धि है, क्या है, सामान्य है, नहीं पता लगाया जा सकता ना इतनी जल्दी। ये बच्चा क्या है, मानसिक रूप से बाधित है, लेकिन इतनी जल्दी हम इसको देख करके नहीं कह सकते कि बच्चा मानसिक रूप से बाधित है, क्योंकि जो है बाहर से तो वो अच्छा सुंदर दिख रहा है, लेकिन अंदर से प्रॉब्लम है, मानसिक रूप से बाधित है। उनकी पहचान करना काफी मुश्किल हो जाता है। और बेहतरीन तरीके से समझते हैं, जो बालक सॉरी जो बालक शारीरिक या मानसिक रूप से अपंग होते हैं, ये बालक शारीरिक रूप से अपंग है, ये शारीरिक रूप से अपंग है, ये मानसिक रूप से अपंग है, दोनों, वे सामान्य बच्चों की अपेक्षा कुछ कम सीख पाते हैं। ऐसा जो है कि स्टडी के अध्ययन के दौरान निकाला गया है कि जो बच्चे विकलांग होते हैं या बाधित होते हैं शारीरिक या मानसिक रूप से, वो थोड़ा कम सीख पाते हैं सामान्य बच्चों से। विशिष्ट शिक्षा का मुख्य उद्देश्य इस प्रकार के बच्चों में छिपी हुई योग्यता, ऐसे बच्चों में जो योग्यता छिपी हुई है उसको उभारना है। इसका उद्देश्य है ये विशिष्ट शिक्षा का, ताकि उसकी योग्यता का प्रयोग देश के हित में किया जा सके। यानी कि विशिष्ट शिक्षा का मुख्य उद्देश्य क्या है कि जो ऐसे बच्चे हैं उनके अंदर कुछ ना कुछ तो प्रतिभा होती ही है, हमें उसको निखारना है, उभारना है, बाहर निकालना है और फिर उसका प्रयोग देश के हित में करना है। ये उद्देश्य है विशिष्ट शिक्षा का। आज समय की यह आवश्यकता है कि केवल प्रतिभावान बालकों की तरफ ही ध्यान ना दिया जाए, जो, जो बालक सामान्य से कम हैं उनकी तरफ भी ध्यान देने की आवश्यकता है। वे भी देश की मुख्य धारा में आकर के अपनी योग्यताओं का देश की उन्नति में योगदान कर सकते हैं। तो ये थी हमारी समावेशी शिक्षा की अवधारणा। कुछ कुछ आपको समझ भी आया होगा और बेहतर आप समझेंगे। देखिए समावेशी शिक्षा का अर्थ क्या होता है, what is the meaning of inclusive education, इसको समझते हैं।
समावेशी शिक्षा वह शिक्षा होती है जिसके द्वारा विशिष्ट क्षमता वाले बालक, ऐसे बालक जिनके अंदर कुछ विशेष क्षमता होती है, जैसे मंदबुद्धि, जो मंदबुद्धि बालक है ये भी आपका विशिष्ट बालक में ही आएगा। अंधा बालक है विशिष्ट बालक में ही आएगा। बहरा हो गया, या जो प्रतिभावान बालक, प्रतिभाशाली बालक होता है वो भी विशिष्ट क्षमता वाला बालक होता है। ऐसे बालकों को ज्ञान प्रदान किया जाता है। क्या लिखा हुआ है? समावेशी शिक्षा वह शिक्षा होती है जिसके द्वारा विशिष्ट क्षमता वाले बालकों, मंदबुद्धि, अंधे, बहरे, प्रतिभाशाली बालकों को ज्ञान प्रदान किया जाता है। समावेशी शिक्षा के द्वारा सर्वप्रथम छात्रों के बौद्धिक स्तर की जांच की जाती है। समावेशी शिक्षा के माध्यम से क्या करते हैं, पहले तो हम बालकों को, बालकों का जो बौद्धिक स्तर है उसकी जांच करते हैं कि आखिर बच्चे का आईक्यू लेवल कितना है, ठीक है, उस 70 से 80 है या 90 से 110 है, 100 से 110 है, 120 है, कितना है, पहले उसके बौद्धिक स्तर की जांच की जाती है। उसके पश्चात उन्हें दी जाने वाली शिक्षा का स्तर निर्धारित किया जाता है, क्योंकि हम सबकी समझने की योग्यता अलग-अलग होती है। किसी का आईक्यू लेवल बहुत अच्छा है, किसी का कम है, किसी का सामान्य है। तो यहाँ पे ये नहीं कि डायरेक्ट एडमिशन लेके पढ़ाना शुरू कर दिया, नहीं, यहाँ पहले बच्चे के बौद्धिक स्तर, उसके आईक्यू लेवल की जांच होती है कि आखिर ये बच्चा किस लेवल तक की शिक्षा को पाने के योग्य है, वही शिक्षा उस बच्चे को, उसी प्रकार की शिक्षा, उसी लेवल की शिक्षा दी जाती है। ठीक है, इतनी बात समझ में आई। और यहाँ पे आपने ये समझा कि यहाँ पे अंधे, मंदबुद्धि, अंधे, बहरे, प्रतिभाशाली, इन सब बालकों को इंक्लूड करके शिक्षा दी जाती है। अतः समावेशी शिक्षा एक ऐसी शिक्षा प्रणाली है जो कि विशिष्ट क्षमता वाले बालकों हेतु ही निर्धारित की जाती है। ये ऐसी शिक्षा प्रणाली है जो सिर्फ विशिष्ट क्षमता वाले बालकों के लिए ही निर्धारित की जाती है। अतः इसे समावेशी या फिर समावेशी शिक्षा का नाम दिया गया है। इसकी कुछ परिभाषाएं हैं, वो आपको रटनी पड़ेंगी, क्योंकि जब आप वहां लिखेंगे तभी आपको नंबर मिलेंगे। Michael F G on Greco ने कहा है, समावेशी शिक्षा से अभिप्राय उन मूल्यों, सिद्धांतों और प्रथाओं के समूह से है जो सभी विद्यार्थियों को, चाहे वे विशिष्ट हैं अथवा नहीं हैं, इफेक्टिव तरीके से सार्थक शिक्षा देने पर बल देते हैं। वह हमारी समावेशी शिक्षा है। वहीं पर यरसेल के अनुसार क्या कहा गया है? यरसेल कहते हैं समावेशी शिक्षा के कुछ कारण योग्यता, लिंग, प्रजाति, जाति, भाषा, चिंता स्तर, सामाजिक आर्थिक स्तर, विकलांग, लिंग, व्यवहार या धर्म से संबंधित होते हैं। जो समावेशी शिक्षा है इसको देने का कारण क्या है? एक तो लिंग होता है, जाति, प्रजाति, भाषा, चिंता स्तर, सामाजिक आर्थिक, ये सारे ही इससे संबंधित होते हैं, ऐसा यरसेल के माध्यम से कहा गया है। शिक्षा शास्त्रियों ने क्या कहा है? उनका कहना है समावेशी शिक्षा अधिगम के ही नहीं बल्कि विशिष्ट अधिगम के नए आयाम भी खोलती है।
समावेशी शिक्षा एक सतही प्रक्रिया नहीं है, बल्कि मनुष्यों के विकास के लिए मनुष्यों के द्वारा किए गए कुंठा मुक्त प्रयास कहे गए हैं समावेशी शिक्षा को। तो ये आपने क्या जाना, ये समावेशी शिक्षा का आपने अर्थ और परिभाषाएं समझ ली। अब हम बात करते हैं समावेशी शिक्षा की कुछ विशेषताएं होती हैं, इन विशेषताओं को समझते हैं। नंबर एक तो सभी के लिए विद्यालय में सब हेतु शिक्षा, education for all in the schools for all. देखिए, समावेशी शिक्षा के अंतर्गत बाधित शारीरिक रूप से विकलांग बच्चों एवं सामान्य बच्चों हेतु सभी स्कूलों में सभी के लिए शिक्षा के प्रावधान किए गए हैं। कहने का मतलब है कि यहाँ जो समावेशी शिक्षा है इसमें जो बालक शारीरिक रूप से विकलांग है प्लस जो सामान्य बच्चा है, उन दोनों को एक साथ बैठा करके शिक्षा दी जाती है, दोनों में अंतर नहीं किया जाता है। आप इस क्लास को ही देख लीजिए, ये जो क्लास चल रही है इसमें सामान्य बच्चा, इसमें सामान्य बच्चे भी पढ़ रहे हैं, इसमें विकलांग बच्चा भी पढ़ रहा है। इधर देखिए सामान्य बच्चा है, यहाँ देखिए सामान्य बच्चा है, ये बीच में विकलांग बच्चा है। तो यहाँ पे क्या है, कहने का मतलब यह है कि समावेशी शिक्षा में सामान्य बालक प्लस विशिष्ट बालक को एक साथ शिक्षा दी जाती है, उनमें किसी प्रकार का कोई भेद अंतर नहीं किया जाता है। ठीक है, बात समझ में आ गई। विभिन्नताओं की पहचान तथा चिंता करना, recognising and taking care of diversity. विभिन्नताएं, हम सभी एक दूसरे से भिन्न होते हैं, सबकी सोचने समझने की क्षमता, तर्क करने की क्षमता, समझने की क्षमता, जानने की क्षमता, सीखने की क्षमता अलग-अलग होती है। समावेशी शिक्षा पद्धति बच्चों की शारीरिक, बौद्धिक, मानसिक, सामाजिक एवं सांस्कृतिक आदि अनेक विभिन्नताओं की पहचान करती है। जो समावेशी शिक्षा है पद्धति है, यह बालकों के शारीरिक जो विभिन्नता है उसको भी ध्यान में रखती है। कौन सा बच्चा विकलांग है, कौन सा बच्चा मानसिक लेवल पर जो है बाधित है, ठीक है, कौन सा बच्चा बौद्धिक लेवल पर जो है उसको डिसेबिलिटी है, मानसिक, सामाजिक और सांस्कृतिक अनेक विभिन्नताओं की पहचान करती है। उन्हें अंगीकृत तद, तद अंगीकृत करके तद उसके अनुकूल, उसके जरूरतों के अकॉर्डिंग ध्यान में रखते हुए उसको संज्ञानात्मक, संवेगात्मक और सृजनात्मक विकास के अवसर उपलब्ध कराती है। बच्चे की सभी प्रकार की विभिन्नताओं को पहले जांचा परखा जाता है, फिर फिर जो है ऐसा अवसर उपलब्ध कराती है कि उसका संज्ञानात्मक स्तर भी अच्छा हो जाए, संवेगात्मक रूप से भी बच्चा मजबूत हो जाए और सृजनात्मकता का भी विकास हो सके, बच्चा जो है क्रिएटिव भी बन पाए, ऐसा प्रयास रहता है। दो बातें हो गई। तीसरी विशेषता क्या है?
इसको समझते हैं। विशिष्ट शैक्षिक जरूरतों वाले बच्चों की स्वीकृति एवं समर्थन, यानी कि acceptance and support to children having special educational needs. जिन बच्चों को स्पेशल एजुकेशनल नीड्स होती है उनकी बात हो रही है, विशेष शिक्षा की जरूरत जिनको होती है। समावेशी शिक्षा विशिष्ट शैक्षिक जरूरतों वाले बच्चों, जिनको विशिष्ट शैक्षिक जरूरतें, जिनको विशेष रूप से शिक्षा की जरूरत है, ऐसे बच्चों को शारीरिक रूप से जो बाधित हैं, जिनको सुनने में समस्या है, श्रवण बाधित हैं, जिन ऐसे बच्चे जिनको सुनने में समस्या है, तो उनके लिए क्या किया जाएगा? उनके लिए कुछ विशेष जो है उपकरण लगाए जाएंगे, यानी कि वहां पे स्पीकर्स लगा सकते हैं या और भी तरीके से टीचर ऊंची आवाज में बोल सकता है, या जो भी उनके लिए हम अगर सुनने में उनको समस्या है तो उनको हम सामने दिखा सकते हैं, एलईडी पर दिखा सकते हैं, प्रोजेक्टर के माध्यम से बच्चे को दिखा करके समझा सकते हैं, क्योंकि बच्चा सुन नहीं सकता है। ठीक है, दृष्टिबाधित बालक है तो वो देख नहीं सकता है, उसके लिए हम क्या करेंगे, जो सुनने के लिए उचित उपकरण लगा देंगे। वाक, जो बच्चा बोल नहीं सकता है उसके लिए हम कुछ विशेष व्यवस्था करेंगे। मानसिक रूप से जो असमर्थ बालक है आदि, करीब सभी प्रकार के बच्चों को उनकी वर्तमान शारीरिक और मानसिक अवस्था में स्वीकृत करता है, यानी कि उनको एक्सेप्ट करता है, चाहे वो श्रवण बाधित हो, दृष्टि बाधित हो, वाक बाधित हो, मानसिक रूप से असमर्थ हो, सभी को एक्सेप्ट करता है। कौन? समावेशी शिक्षा। और फिर उन्हें समर्थन प्रदान करती है जिससे उन्हें विकास के इष्टतम अवसर प्राप्त हो सकें, और फिर उनके लिए यथासंभव प्रयास भी करती है समावेशी शिक्षा, ताकि बल्कि बच्चों के अंदर अच्छा डेवलपमेंट हो पाए। शिक्षा एक मौलिक अधिकार है, education as a basic right. समावेशी शिक्षा शिक्षा के मौलिक अधिकार को सैद्धांतिक तथा व्यवहारिक रूप में स्वीकृत करती है। इस शिक्षा पद्धति में यह प्रावधान किया गया है कि किसी भी विद्यालय द्वारा किसी भी निम्न शारीरिक, मानसिक तथा आर्थिक स्तर के बच्चे को प्रवेश लेने के अधिकार से वंचित नहीं रखा जाएगा। यानी कि शिक्षा एक मौलिक अधिकार है भाई, मतलब सभी का अधिकार है शिक्षा। शिक्षा क्या है? सभी का अधिकार है, है ना, किसी विशेष के लिए तो है नहीं। आप चाहे उसमें शारीरिक रूप से बाधित हो, मानसिक मेंटली डिस्टर्ब हो, आर्थिक स्तर अगर आपका नहीं अच्छा नहीं है, फिर भी आपको शिक्षा से वंचित नहीं रखा जाएगा। ये नहीं कहा जाएगा कि आपके पास फीस नहीं है तो आप मत पढ़ो, आपका मेंटल लेवल अच्छा नहीं है आप मत पढ़ो, आप लंगड़े हैं, शारीरिक रूप से विकलांग हैं, आप नहीं पढ़ सकते, ऐसा कुछ नहीं है। किसी भी भेदभाव के बिना आपको प्रवेश लेने का अधिकार है, आपको उसे वंचित नहीं रखा जाएगा। शिक्षा is a basic right, education is a basic right. विभिन्नताएं कोई समस्याएं नहीं है, हम सब में अलग-अलग विभिन्नताएं हैं। ये कोई समस्या नहीं है कि हम अलग-अलग जाति धर्म के क्यों हैं, हमारी संस्कृति अलग है, हमारी भाषा अलग है, है ना, ऐसी कोई समस्या नहीं है। Diversity is not a problem.
इस शिक्षा पद्धति में बच्चों को बढ़ती हुई विभिन्नताओं को कोई समस्या नहीं समझा जाता है कि जो बच्चों के अंदर जो विभिन्नताएं हैं वो एक समस्या है, नहीं। भाषा, धर्म, लिंग, संस्कृति, सामाजिक एवं शारीरिक मानसिक गुणों की विभिन्नता बच्चों को परस्पर सीखने, सामाजिक रूप से सहसंबंधित होने और समायोजित होने के दुर्लभ अवसर उपलब्ध कराती है। भाई स्कूल, विद्यालय ही तो वह संस्था है जिससे हम समाज में उठना बैठना रहना खाना पीना सीखते हैं कि समाज में लोगों के साथ कैसे एडजस्टमेंट करके, कैसे एक दूसरे के साथ सह संबंध स्थापित करते करके, कैसे एक दूसरे के साथ सहयोग करके आ, सभी तरीके का जो भी धर्म के मामले में, भाषा संस्कृत के मामले में जो भी भेद हैं उनको मिटा करके एक दूसरे की कैसे हम हेल्प करते हैं, एक दूसरे के साथ कैसे एडजस्टमेंट करते हैं, ये सब कौन सिखाता है? विद्यालय ही वो संस्था है जो हमें इन सब चीज़ों से अवगत कराती है। हम वहीं से समाज के बीच रहना सीखते हैं, समाज के लोगों के साथ कैसे भेद, कैसे हमें भेदभाव को साइड करके एक भ्रातृत्व भाईचारे की भावना का विकास करके रहना है। ऐसे दुर्लभ अवसर कौन प्रोवाइड कराता है? विद्यालय वो संस्था है जो हमें ऐसे माहौल, ऐसा माहौल पैदा करके देती है। सुदृढ़ नीतियां और नियोजन, स्ट्रॉन्गर पॉलिसीज एंड प्लानिंग। समावेशी शिक्षा में शिक्षा के अधिकार की रक्षा करने एवं उसे लागू करने हेतु राष्ट्रीय और राज्य स्तर पर नीतियां मजबूत और स्पष्ट हैं और इन नीतियों का नियोजन भी बड़े सफल तरीके से किया जा रहा है। यही वजह है कि गत 10 वर्षों में, पिछले 10 वर्षों में बच्चों की शिक्षा, विशेषकर जो असमर्थ बच्चे हैं उनके प्रति स्कूलों, अध्यापकों एवं समाज की अभिवृत्ति में अधिक से अधिक बदलाव देखने को भी मिला है। और इसके बाद हम महत्व पढ़ेंगे, ये हम विशेषताएं पढ़ रहे हैं। विद्यालय का प्रयत्न अभियोजन क्या है? Adaptation on the part of the school. समावेशी शिक्षा के अंतर्गत स्कूल विद्यार्थियों की जरूरतों के मुताबिक ही अभियोजन करता है। इस शिक्षा पद्धति में सामान्य शिक्षण पद्धति की भांति बच्चों को स्कूल के साथ अभियोजन नहीं करना पड़ता है। डियर फ्रेंड, ये हमने क्या पढ़ा? ये हम समावेशी शिक्षा की कुछ विशेषताएं पढ़ रहे थे। अब हम बात करेंगे समावेशी शिक्षा का इंपॉर्टेंस क्या है, महत्व क्या है। एग्जाम में महत्व आ जाए और आपको अगर आवश्यकताएं आती हैं तो महत्व की जगह आवश्यकताएं आप लिख देना। अगर आपको आवश्यकताएं आती हैं, महत्व आपने नहीं पढ़ा, कोई बात नहीं, महत्व की जगह आवश्यकताएं लिख दीजिए, ठीक है, काम चल जाता है। चलिए इंपॉर्टेंस ऑफ इंक्लूसिव एजुकेशन की बात करते हैं। पहले ऐसा माना जाता था कि असमर्थ, असमर्थ मतलब जो उसके योग्य नहीं है, असमर्थ बालकों को अलग से विशेष शिक्षा प्रदान करनी चाहिए। पहले ऐसा माना जाता था कि जैसे जो बच्चे असमर्थ हैं, मान लीजिए मंदबुद्धि बच्चा है, विकलांग बच्चा है, सुन नहीं सकता, बोल नहीं सकता, देख नहीं सकता, ऐसे बच्चों को अलग से विद्यालय की व्यवस्था करो, उसमें पढ़ाओ, पहले ऐसा माना जाता था, ठीक है।
क्योंकि उनकी आवश्यकताएं सामान्य बालकों से अलग होती हैं। भाई जो सामान्य बालक है वो देख भी सकता है, सुन भी सकता है, एक सामान्य टीचर उनको बैठ करके पढ़ा रहा है। लेकिन जो बच्चा देख नहीं पा रहा है तो उसके लिए आप क्या करेंगे, उचित सुनने के उपकरण की व्यवस्था करेंगे। जो बच्चा जिसको सुनने में समस्या है आपको उस, उसके लिए प्रोजेक्टर वगैरह लगाएंगे ताकि बच्चा देख करके पढ़ पाए, समझ पाए, है ना। तो दोनों में अंतर होता है। ऐसा पहले माना जाता था कि सामान्य बालकों से उनकी आवश्यकताएं अलग होती हैं, उनके लिए विशेष रूप से वेल ट्रेंड टीचर की आवश्यकता होती है जो उन्हें आवश्यकता के अनुसार शिक्षा प्रदान करते हैं। कई आलोचक इस बात को लेकर के आलोचना भी करते हैं कि विशिष्ट शिक्षा बच्चों को शिक्षा के बराबर अवसर प्रदान करने की अपेक्षा पृथकता की भावना पैदा करती है। कई लोग, ये पॉइंट बहुत गजब लिखा हुआ है, समझिएगा। कई आलोचक इस बात को लेकर आलोचना करते हैं कि विशिष्ट शिक्षा बच्चों को शिक्षा के बराबर अवसर प्रदान करने की अपेक्षा पृथकता की भावना, अलगाव की भावना पैदा करते हैं कि अगर आप विशिष्ट बच्चों के लिए विशेष स्कूल खोलेंगे तो बच्चों के अंदर एक पृथकता, एक भेद भावना जागृत होगी कि देखिए यार वो सामान्य बच्चे हैं वो अलग पढ़ रहे हैं, हम विशिष्ट हैं, हम विशेष हैं, हम विकलांग हैं, हम देख नहीं सकते, बोल नहीं सकते, तो हमको अलग से विद्यालय हमारे लिए खोला गया है। ये भेद हो जाएगा, अंतर हो जाएगा, पृथकता की भावना उनके अंदर आ जाएगी, ऐसा कहा गया है। इस शिक्षा से असमर्थ बालकों में हीन भावना भी पैदा हो जाती है। अब हम बात करेंगे महत्व क्या है। देखिए शैक्षिक नंबर एक, समावेशी शिक्षा का महत्व क्या है। शैक्षिक वातावरण, एकेडमिक एटमॉस्फेयर। जब असमर्थ बालक को, किस बालक को, जो बालक सीख नहीं सकता, जो असमर्थ है, उसको सामान्य बालक सामान्य विद्यालय में भेजा जाता है तो वह शैक्षिक तौर पर अपने आप को विद्यालय में समायोजित कर लेता है। जो बालक असमर्थ बालक है, भाई सुनने में समस्या है, देखने में समस्या है, बोलने में समस्या है, लूला लंगड़ा है, उसको सामान्य विद्यालय में भेजा जाता है। कहाँ? सामान्य विद्यालय में। तो वह शैक्षिक तौर पर अपने आप को विद्यालय में एडजस्ट कर लेता है और उसके मन में ये विचार नहीं आता कि वो दूसरे बालकों की अपेक्षा किसी भी क्षेत्र में कम है। यानी कि जब जो है विशिष्ट बालक को जो है सामान्य बच्चों के साथ पढ़ाया जाता है, ये विशिष्ट है, जब ये सामान्य बच्चों के साथ पढ़ रहा है तो इसको ये भावना, इसके अंदर हीन भावना नहीं आएगी। ये ये नहीं समझेगा कि मुझे इन बच्चों की अपेक्षा कम समझा जा रहा है या मैं इनसे अलग हूं, नहीं, जैसा ये है वैसे ही ये भी फील करेगा, है ना। यानी कि उसके अंदर हीन भावना भी नहीं आएगी, ठीक है। तो वो जो है दूसरे बालकों की अपेक्षा किसी भी क्षेत्र में कम है, ये उसके अंदर विचार नहीं आएगा। अध्यापक और दूसरे कर्मचारियों का सहयोग और व्यवहार भी उसको अनुकूल परिस्थितियां प्रदान करता है और बालक शैक्षिक दृष्टि से उन्नति भी कर पाता है। दूसरा महत्व इसका ये है कि जो विशिष्ट शिक्षा है, इस समावेशी शिक्षा इस कम खर्चीली, लेस एक्सपेंसिव।
असमर्थ बालकों के लिए सभी प्रकार के शैक्षिक कार्यक्रमों का प्रबंध करने के लिए अधिक पैसे की आवश्यकता होती है। कैसे? मान लीजिए बालक देख नहीं पा रहा है, ठीक है, तो आप सुनने के लिए उचित उपकरण अलग से लाएंगे ना, अलग से लाएंगे, पैसा ज्यादा खर्च होगा। बालक अगर सुन नहीं पा रहा है, देखने के लिए आप क्या करेंगे, प्रोजेक्टर वगैरह लगाएंगे, एलईडी लगाएंगे ताकि बच्चा, स्मार्ट बोर्ड लगाएंगे ताकि बच्चा प्रॉपर तरीके से उस पर देख पाए, वो सुन तो वैसे भी नहीं पा रहा है। उसके लिए क्या होगा, अलग से खर्चा होगा। इनके लिए विशेष रूप से वेल ट्रेंड टीचर भी आप लाएंगे, ठीक है, और साइकोलॉजिस्ट, मनोवैज्ञानिक भी होना चाहिए, डॉक्टर भी होना चाहिए, इनकी आवश्यकता आपको पड़ती है। जबकि अगर आप उन्हीं बच्चों को सामान्य विद्यालय में भेजते हैं तो वहां ये सुविधाएं पहले से ही लगभग उपलब्ध होती हैं। तो विशिष्ट बालकों को सामान्य विद्यालय में पढ़ाना कम खर्चीला हो गया। वैसे आपको उनके लिए अलग से उतनी ही व्यवस्था करनी पड़ती है, लेकिन अब जितने में सामान्य पढ़ रहे हैं विशिष्ट भी उसी में पढ़ेंगे, उनमें भेदभाव भी नहीं होगा, अंतर भी वो नहीं समझेंगे, तो क्या है, कम पैसे में काम चल जाएगा। इस दृष्टि से समावेशी शिक्षा अधिक सस्ती है भाई। मेंटल ग्रोथ की बात करेंगे, मानसिक विकास की बात करेंगे। समावेशी शिक्षा में असमर्थ बालकों को सामान्य विद्यालय में सामान्य बालकों के साथ शिक्षा प्रदान की जाती है। साधारण बालकों की तरह शिक्षा प्राप्त करने से उनमें हीन भावना का विकास नहीं होता, बल्कि सेल्फ रिस्पेक्ट, आत्मसम्मान की भावना का उनके अंदर विकास हो जाता है। सामाजिक मूल्यों का विकास देखिएगा, सामाजिक मूल्यों, शिक्षा का उद्देश्य बालकों को केवल शिक्षित करना ही नहीं है कि हमने बच्चे को किताबें रटवा दी, परिभाषाएं रटवा दी, शिक्षित कर दिया, बात खत्म, नहीं, बल्कि उनका पूर्ण विकास करना है। पूर्ण का मतलब सामाजिक, आर्थिक, राजनैतिक, संवेगात्मक, मानसिक, हर तरीके का विकास, सर्वांगीण विकास इसको कहते हैं। सामान्य विद्यालयों में असमर्थ बालकों को शिक्षा देने में उनमें सामाजिक गुणों का भी विकास होता है। सामान्य विद्यालय जो होते हैं, जब हम सामान्य विद्यालय में सामान्य बच्चों के साथ असमर्थ बालकों को शिक्षा देते हैं तो उनमें सामाजिक गुणों का भी विकास होता है, क्योंकि विद्यालय में समाज के सभी वर्गों के बालक पढ़ने के लिए आते हैं। अलग-अलग धर्म, समाज, अलग-अलग भाषा, संस्कृति के बच्चे पढ़ने के लिए आते हैं। उनके साथ मिलकर के जो असमर्थ बालकों में सामाजिकरण की भावना का भी विकास होता है। इस प्रकार से असमर्थ बालकों में भी प्यार, दयालुता, समायोजन, सहायता, भाईचारा, ये सभी गुण उसमें आ जाते हैं। तो ये फायदा होता है कि हम सामान्य बच्चों के साथ विशिष्ट बालकों को जब पढ़ाएंगे तो वह इन सब चीज़ों को सामान्य बच्चों के साथ ही उन, उनके जैसा ही व्यवहार करेंगे और उनके अंदर सामाजिकता भी सामाजिकता का गुण भी डेवलप हो जाएगा। समानता का सिद्धांत देखिए, प्रिंसिपल ऑफ इक्वालिटी। भारतीय संविधान में प्रत्येक बालक को बिना किसी भेदभाव के एक समान शिक्षा देने की बात की गई है कि आप किसी भी बच्चे के साथ भेदभाव नहीं करेंगे, किसी को ऊंची जाति नीची जाति के बेस पे शिक्षा नहीं देंगे, किसी को अमीर गरीब के बेस पे शिक्षा नहीं देंगे कि अमीर है इसको इससे ज़्यादा पैसा मिलेगा इसको बढ़िया सिखाओ, ऐसा नहीं करेंगे। हम शिक्षा प्रदान करने के लिए किसी प्रकार का भेदभाव नहीं कर सकते। इस उद्देश्य का पूरा करने के लिए असमर्थ बालकों को समावेशी शिक्षा देना अति आवश्यक है कि हम किसी भी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं करते हैं। आज का लास्ट स्टेटमेंट, लास्ट महत्व तो हम पढ़ेंगे, क्लासेस कंटिन्यू हैं। और भैया बिना लाइक बिना कमेंट आप नहीं जाएंगे डियर फ्रेंड, ठीक है। नंबर हमारा नोट कर लो, अगर Paid Notes लेना चाहें तो आप हमें यहाँ मैसेज कीजिएगा, लेकिन उसमें आप लोग डायरेक्ट लिखते हो सर Paid Notes चाहिए, पूरी बात लिखा करो सर Paid Notes चाहिए, Kanpur university B.Ed first semester, ठीक है, Lucknow university B.Ed first semester, जिस भी यूनिवर्सिटी से हैं इस यूनिवर्सिटी का नाम लिखिए। प्राकृतिक वातावरण, नेचुरल एनवायरनमेंट। और देखिए बहुत सारे मैसेज होते हैं, मैसेज करने के बाद थोड़ा वेट कर लिया करो। सामान्य विद्यालयों में प्राकृतिक वातावरण की बात करें, सामान्य विद्यालयों में असमर्थ बालकों को प्राकृतिक वातावरण प्राप्त होता है। जो सामान्य विद्यालय होते हैं उसमें जो असमर्थ बालक होते हैं उनको एक नेचुरल एटमॉस्फेयर मिलता है वहाँ। जब असमर्थ बालक, क्या लिखा है, जब असमर्थ बालक सामान्य बच्चों के साथ साधारण विद्यालयों की शिक्षा प्राप्त करते हैं तो उनमें इस भावना का विकास नहीं होता कि वे किसी से भी किसी भी प्रकार से सामान्य बालकों से कम हैं। उनको ये फीलिंग ही नहीं आती कि हम इनसे भिन्न है, वो अपने आप को वहाँ भूल जाते हैं और वो सामान्य अपने आप को भी सामान्य बालक ही समझते हैं। सामान्य बालक भी उनको अपना साथी समझने लगते हैं और असमर्थ बालक अपने सहजता से उनके साथ समायोजित भी कर लेते हैं। प्यारे दोस्तों, आपसे कहना चाहेंगे कि क्लास कैसे रही कमेंट करके जरूर बताइए। Thank you so much, मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट क्लास में। बिना लाइक बिना कमेंट आप नहीं जाएंगे।